हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आईटीआई का जो आपका Exam होता है, कुल कितने मार्क्स का आपका Exam होता है और उसमें आपको कितने नंबर जो है पर सब्जेक्ट में आपको लाने पड़ेंगे पास होने के लिए, और कौन-कौन सा पेपर जो आपका ऑनलाइन होता है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे, इस पिछले साल से जो आप लोगों का जो पेपर है वो ऑनलाइन होने लगा है, उसके पहले ऑफलाइन होता था। तो कौन-कौन सा पेपर यहाँ पे ऑनलाइन आपको देने पड़ेंगे, कौन से आपके ऑफलाइन होंगे, और जो ऑफलाइन होंगे उसका सेंटर कहाँ पे पड़ता है, आपका ऑनलाइन वाले का सेंटर कहाँ पे पड़ता है, तो ये सारे टॉपिक के ऊपर आज हम लोग बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने के पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आईटीआई से जुड़े सभी अपडेट के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो भी यहाँ पे जो न्यू स्टूडेंट है, जो बीस बाईस सेशन के स्टूडेंट हैं, उनके साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको जो है पता चल सके कि कितने मार्क्स का उनका पेपर होता है और उनको कितना मार्क्स जो उसमें सिक्योर करना होगा पास करने के लिए। तो चलते चलते हैं, मैं यहाँ पे आपको एक जो है यहाँ पे मार्कशीट आपको दिखा देता हूँ, जो कि इस बार का स्टूडेंट का है, उन्नीस इक्कीस सेशन के जो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट जारी हुआ है उनका है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं उनका जो यहाँ पे एडमिशन सेशन यदि देखेंगे यहाँ पे नीचे, तो यहाँ पे देख सकते हैं अगस्त 2019 यानी उन्नीस इक्कीस सेशन के ये स्टूडेंट हैं। और मैं आपको यहाँ पे रिजल्ट दिखा देता हूँ। तो टोटल यदि बात करें हम लोग तो यहाँ पे टोटल जो आपका Exam होता है वो 700 नंबर का होता है। टोटल यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कुल मार्क्स जो है वो कितने 700 है, जिसमें से इन्होंने लाया है 583, ठीक है, 583 इन्होंने स्कोर किया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे कौन-कौन सा पेपर आपका होता है। तो देखिए यहाँ पे टोटल यदि आईटीआई की बात करें तो कुल मिला के 5 पेपर्स आपका यहाँ पे होता है, जिसमें से 3 जो पेपर है वो आपका ऑनलाइन मोड में होता है और बाकी के जो 2 है वो आपके ऑफलाइन मोड में होता है। ठीक है, तो समझ लीजिएगा कौन-कौन सा ऑनलाइन मोड में होता है आपका। देखिए यहाँ पे ट्रेड थ्योरी जो है ये ऑनलाइन होगा आपका, 100 मार्क्स का कुल रहेगा। ठीक है, उसके बाद दूसरा जो होगा आपका Employability स्किल का होगा, जिसका वेटेज बात करें तो 50 मार्क्स का ये है। और workshop calculation and science W C S जिसको शॉर्ट में बोलते हैं, इसका होगा 50 मार्क्स का। यानी कुल मिला के 200 नंबर जो आपका 200 मार्क्स जो है ये क्या होता है आपका, इसका ऑनलाइन Exam होता है। ठीक है, जिसको बोलते हैं क्या, सीबीटी Exam, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। इसका Exam जो आपको कंप्यूटर के ऊपर ऑनलाइन देना पड़ेगा 200 नंबर का। और बाकी जो आपका 500 नंबर रह गया, 500, ये क्या होता है आपका, ये सारे ऑफलाइन मोड में होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यदि और बात कर लेते हैं हम लोग ऑफलाइन वाले पेपर्स की, तो देखिए यहाँ पे ऑफलाइन में आपका क्या है, इंजीनियरिंग ड्राइंग, जो कि आपका सबसे इंपॉर्टेंट है इंजीनियरिंग ड्राइंग, क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग में ज़्यादातर स्टूडेंट जो वो फेल करते हैं। और इस बार जो आपका ट्रेड थ्योरी में भी बहुत सारे स्टूडेंट को बैक लगा है। क्यों? क्योंकि इस बार जो ऑनलाइन Exam जो वो ऑनलाइन मोड में होने की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट को ट्रेड थ्योरी में भी बैक देखने के लिए मिला है, जो कि कंटिन्यू नहीं रहते। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि आप लोग अपना प्रिपरेशन जो है कंटिन्यू रखिए। कम से कम ये जो 200 मार्क्स है आपका जो ऑनलाइन होता है इसका तैयारी आप लोग अच्छे से कीजिए। ठीक है, क्योंकि ये ऑनलाइन मोड में होगा, इसमें आपको कोई भी हेल्प नहीं मिलने वाला है। तो आप लोग जितना आप जानिएगा बस उतना ही आप इसमें कर पाइएगा। ठीक है, तो इस वजह से आप लोग 200 नंबर का जो है एटलीस्ट अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। और कहाँ से करना है इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दिया है, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा। तो अब नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं, और दूसरा जो पेपर आपका ऑफलाइन होगा वो क्या है, ट्रेड थ्योरी, सॉरी आपका ट्रेड प्रैक्टिकल। ठीक है, तो इंजीनियरिंग ड्राइंग ईडी और आपका ट्रेड प्रैक्टिकल जो है प्लस आपका ट्रेड प्रैक्टिकल टीपी जिसको शॉर्ट में बोले, तो ये दोनों मिला के आपका कितना मार्क्स हो गया, तो ये दोनों मिला के आपका 300 मार्क्स का ये होगा, ठीक है। और ये जो 300 मार्क्स का Exam होगा ये आपका ऑफलाइन मोड में होगा। कॉलेज में आपके हो सकता है कि आपके कॉलेज में होम सेंटर हो, इस बार जो जैसे कि इस बार Exam हुआ था तो होम सेंटर था, ठीक है, जिनका जो कॉलेज है वहीं पे ईडी और प्रैक्टिकल का Exam हुआ था। तो 20-22 सेशन की बात करें तो 20-22 सेशन में भी हो सकता है कि आपका होम सेंटर ही आपको मिले, ठीक है। तो यदि होम सेंटर मिलता है तो आपके लिए अच्छा है, नहीं भी मिलता है तो भी आपको घबराना नहीं है। ईडी में आपका 50 मार्क्स का ही है टोटल, और ईडी में जो हर एक साल सेम क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं, 3 या 4 क्वेश्चंस आता है जो हर एक साल रिपीट होता है। तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दिया है, आगे भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कि आपको ईडी का जो तैयारी है वो कैसे करना है। और प्रैक्टिकल का तो आपको पता ही है, प्रैक्टिकल में सिर्फ क्या रहता है, आपको जो भी आपको जॉब दिया रहेगा उसको आपको प्रिपेयर करना रहेगा, थोड़ा सा इसमें थ्योरी आपको लिखना रहता है और बाकी जो आपको वर्कशॉप में जाके प्रैक्टिकल करना पड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया टोटल। और एक पेपर यहाँ पे क्या है देख सकते हैं, यहाँ पे फॉर्मेटिव असेसमेंट, ठीक है। तो ये जो होता है 200 नंबर का होता है, इसका कोई Exam नहीं होता है, ये जो आपके कॉलेज के ऊपर से, कॉलेज के तरफ से आपको दिया जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट, तो इसका कोई भी Exam नहीं होता। तो Exam जो होता है आपका कितना, टोटल 5 पेपर्स का Exam होता है, जिसमें 3 पेपर जो आपका क्या होगा ऑनलाइन होगा, जिसका सीबीटी Exam होगा, और 2 पेपर जो ऑफलाइन होगा जिसका सेंटर आपके कॉलेज में रहेगा या फिर आपके अदर किसी कॉलेज में पढ़ सकता है, ठीक है। और ऑनलाइन जो Exam होता है उसका सेंटर समझ लीजिए कहाँ पे होगा, तो जहाँ भी कंप्यूटर सेंटर है, जहाँ पे कंप्यूटर यानी ऑनलाइन Exam कराया जाता है आपके डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे आपका सेंटर पड़ सकता है, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट के बाहर आपका Exam नहीं होगा, ऑनलाइन वाला जो Exam है वो आपके डिस्ट्रिक्ट से बाहर नहीं जाएगा, सीबीटी Exam जो है, ठीक है। और अभी जो आपका सीबीटी Exam का फ़ी पेमेंट भी हो रहा है, सीबीटी Exam के लिए आपको तीन सौ छिहत्तर रुपये का चालान कटाना पड़ता है, उसके बाद आपका जो है एडमिट कार्ड जारी होता है। तो जैसा कि आप लोगों को, आप लोगों को पता होगा, तो सीबीटी के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको तीन सौ छिहत्तर रुपये का चालान कटाना पड़ेगा, उसके बाद आपका ऑनलाइन जो है Exam होगा। तो तीन सौ छिहत्तर का चालान कब कटाना है, तो ये सारे जो है इन्फॉर्मेशन जब आपका Exam होगा उस समय आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको समझ लीजिए जो भी बीस बाईस सेशन के स्टूडेंट हैं, आपका टोटल जो सेवन हंड्रेड मार्क्स का Exam होता है, जिसमें से यदि हम लोग बात करें अब यहाँ पे पर्टिकुलर सब्जेक्ट की बात करें तो देखिए ट्रेड थ्योरी का टोटल हंड्रेड मार्क्स का होगा, जिसमें आपको जो है यहाँ पे थर्टी थ्री हंड्रेड में से कितना नंबर आपको लाना है, थर्टी थ्री मार्क्स आपको लाना है पास करने के लिए, ठीक है। ट्रेड थ्योरी में हंड्रेड में थर्टी थ्री पा, पास करने के लिए लाना है। उसके बाद यदि हम लोग बात करें ई एस यानी Employability skill का, इसमें देखिए फिफ्टी मार्क्स का टोटल Exam है, जिसमें से आपको सेवनटीन मार्क्स जो है, सेवनटीन यानी सत्रह नंबर से आपको लाना पड़ेगा, पचास में से सत्रह क्वेश्चन यानी आपको सही करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यदि बात करें हम लोग यहाँ पे Workshop Calculation and Science, इसका भी फिफ्टीन टोटल जो मार्क्स है वो कितना है, फिफ्टी मार्क्स है, जिसमें से आपको सत्रह नंबर इसमें भी लाना पड़ेगा। और इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी आपको डेढ़ सौ, आप सॉरी पचास में से सत्रह नंबर लाना पड़ेगा। यानी आप लोग देख सकते हैं अपन, अपन जो भी पचास वाले पेपर हैं उसमें आपको सत्रह नंबर लाना है, और जो हंड्रेड वाले हैं उसमें आपको कितना लाना है, तैंतीस नंबर लाना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यदि बात करें यहाँ पे ट्रेड प्रैक्टिकल जो कि ढाई सौ नंबर का आपका होता है, इसमें आपको पास करने के लिए डेढ़ सौ नंबर जो है आपको लाना पड़ेगा ट्रेड प्रैक्टिकल में। तो आप लोग देख सक देख सकते हैं यहाँ पे। और जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है इसके लिए आपको 200 में से 120 नंबर लाना रहता है, जो कि आपको इसमें कुछ करना नहीं है, ये आपको कॉलेज के तरफ से मिलता है और इसमें सारे स्टूडेंट जो है वो पास हो ही जाते हैं, ठीक है। तो ये जो आप लोग जो ये आपको कहाँ से मिलता है, तो जो आपको कॉलेज के तरफ से आपका सेशनल जो होता है या फिर आपका जो अदर वाइवा वगैरह ये सारे जो Exam होते हैं इंटरनल Exam, उस वो उन सारे मार्क्स को यहाँ पे ऐड करके आपको दिया जाता है, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं इस तरह से, यानी हंड्रेड में आपको तैंतीस नंबर लाना होगा और पचास वाले में आपको सत्रह नंबर पास करने के लिए लाना होगा। तो I hope आपका जो यहाँ पे Exam से रिलेटेड यदि कोई भी डाउट्स था, जो आपके कितना मार्क्स आपको चाहिए पास करने के लिए, उस वो सारा क्लियर हो गया होगा डाउट। यदि इसके अलावे भी यदि आपको कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग नीचे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं आपको वहाँ पर अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो और देखिए यहाँ पे आपको जो है यदि आप किसी भी सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ पे ग्रीवेंस एक जो होता है आपको शिकायत दर्ज करने का रिजल्ट के खिलाफ, वो भी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है। तो जब आप लोगों का बीस बाईस सेशन का Exam होगा, रिजल्ट आएगा, तो उस समय वो सारी चीज़ मैं बता दूंगा। फिलहाल आप लोग बस श्योर रहिए कि आपको जो इतना मार्क्स लाना है मिनिमम पास करने के लिए, उसके ऊपर आप लोग जितना लाएंगे उतना आपके लिए बेटर है, ठीक है। पर मिनिमम जो आपको हंड्रेड में तैंतीस और पचास में सत्रह नंबर जो आपको पास करने के लिए लाना ही लाना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।